हेलो नमस्कार फेंड्स आप देख रहे हैं गोल्डन एर एजुकेशन यूटूब चैनल तो देखिए आज के इस वीडियो में बात करेंगे युवा ओलम्पिक खेल 2018 की ठीक है अभी रिसेंट्ली जैसे के आप सभी को पता होगा युवा ओलम्पिक खेल जो है संपन हो चुके है और यहां से काफी सारे कॉसन बनते हैं एक्जाम्स में तो सारे जितने भी कॉसन यहां से बनने वाले हैं एक्जाम्स के लिए वो सारे आपको इस वीडियो में मिलेंगे तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखेगा और लाश्ट तक देखेगा अच्छे से ठीक है तो शुरू करते हैं और देखें यहाँ पे आपको ध्यान डखना है इन खेलों को जो है ग्रिस्म कालीन युवा ओलम्पिक भी कहा जाता है तो अभी जो संपन हुए है इनको ठीक है तो चलिए बात कर लेते हैं और यहाँ पे अगर आपने मुझे अभी अनेकेडमी पर फोलो नहीं किया है तो कर लीजिएगा जो अनेकेडमी का लर्निंग एप्लिकेसन है इससे आपको डाउनलोड करना है प्लेइ स्टोर से अप्र दन आप मुझे वहाँ पे सर्च करके फोलो कर लीजिएगा या फिर जो अपने प्रोफाइल की जो लिंक है वो भी दी गई है नीचे डिस्क्रेप्शन में जहाँ पर क्लिक करके भी आप डाइरेक्ली फोलो कर सकते हैं जिससे कि अपने यूटूब के अलाओ जो अधर लेसंस है वीडियोज है वो आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे continue बिना मिस हुए तो चलिए अब बात कर लेते हैं आज के इस वीडियो की पहला प्रिशन देखिए अपना हाल ही में संपन यूवा ओलम्पिक खेल 2018 का आईजन कहां किया गया है तो आप कांशोगा यह किया गया है ब्यूनस आईरस में ठीक है देखिए यहाँ पे यह काफ़ इंपोर्टन प्रिशन है तो आपको ध्यान रखना है यहाँ से कौसन देखिए दोनों नाम आपको ध्यान रखना है सीटी और जो कंट्रियन का अगला प्रसंद देखिए अपना अर्जेंटिना में संपन यूवा ओलम्पिक खेल 2018 में कुल कितने देशों ने पार्टिसिपेट किया है तो इसमें कुल 206 देशों ने इस सालिया था यह आपको जान रखना है जिसमें कुल कितनी पर 30 पर दाये हुई थी 32 खेल इसमें हुए थे जिसमें 206 देशों ने इस सालिया था ठीक है अगला प्रसंद देख लिजे अपना 18 अक्टोबर 2018 को समाप्त हुए युवा उलम्पिक खेलों की सुरुवात कब हुई थी तो देखिए एक बेसिक नोलेज के लिए आपको देख लेना है इसकी सुरुवात हुई थी 26 अक्टोबर 2018 वो ठीक है 6 अक्टोबर से लेके और 18 अक्टोबर तक जो है ये सलेते ये युवा उलम्पिक खेल ठीक है अगला प्रसन देख लिए अपना ग्रीस में कालिन युवा उलम्पिक खेल 2018 में किस देश ने सबसे अधिक पदक जीते हैं तो ये भी काफ़ इंपोर्टन प्रसन है सबसे अधिक पदक जो इसमें जीते हैं रूस ने जीते हैं ठीक है ये आपको ध्यान में रखना है नेक्स यहां पर दिखिए पदक तालिका में सीर्स पर रहे रूस ने कुल कितने पदक जीते हैं तो रूस ने कुल कितने पदक जीते हैं इसके अंदर 69 पदक जीते हैं तो पहला इस्तान पर जो मिला है पदख्था लीकाम, वो मिला है रूस को, रूस ने सबसे ज़यदा पदख जीते हैं, 59, इनका थोड़ा सी एक नजर इंपिप डाल लीजिएगा, जो गोल्द है, सबसे ज़यदा किसने जीते हैं, रूस ने जीते हैं, ये भी पूछा सकता है, सबसे ज़यदा गोलड किसने जीते हैं, तो रूस ने जीते हैं, उसके बाद में silver जीते हैं, इसने 18 और 12 जीते हैं, कास्य पदक, तो इस तरीके से यह दियान रख लिजीगा, फिर चाइना का देख लिजीगा, चाइना ने 36 पदक जीते हैं, 18, 9, 9, 9, 36, ठीक है, उस तरीके से फिर next यहाँ पर जापान जीते हैं, देखिए 49, तो इस तरीके से टोटल आप देख सकते हों, टोटल यहाँ पर 10 लिस्ट है, 10 देखों की, ठीक है, तो यह चीज़ा आप देख लिजीगा, ठीक है, चलिए अगला प्रसन देख लिए थे अपना, हाल ही में संपन युवा ओलम्पिक खेल 2018 का स्लोगन क्या था, तो यह इंपोर्टेन प्रसन है, तो यह स्लोगन था, इसका फील दा फ्यूचर, फील दा फ तो यह क्या था, इसका प्रतिक हो था, पांडी, जो कि आप फोटो में देख सकते हो, यह जो है, जो यह युवा ओलम्पिक खेल 2018 है, इसका ओफिशियल मस्कर था, अगला प्रसन देख लिजी अपना, युवा ओलम्पिक खेल 2018 में भारत ने कुल कितने खिलाडियों ने इस सलिया है, तो भारत के कितने खिलाडियों ने इस ओलम्पिक खेलों में इस सलिया है, तो आप कांशोगा, इसमें टोटल भारत के 46 प्लेयर्स ने भाग लिया था, पार्टिसिपेट किया था, ठीक है, इसके अंदर ये भी ध्यान रख लेना है, टोटल 13 परतिस परदाओं मे भारत ने इस सलिया था, तेरा खेलों में जो है, भारत ने इसमें इस सलिया था, और खिलाडी कितने थे, 46 थे, अगला प्रसन देख लीजे अपना, ग्रेस में कालीन युवा ओलम्पिक खेल 2018 के, उदगाठन समारों में भारत का दोजवाग किसे चुना गया था, तो देख आपको जरूर धान रख लेना है, वेट लिप्टिंग से, ये आपको जरूर धान रख लेना है, वेट लिप्टिंग से समंदिता है, ये खिलाडी ठीक है, अगला प्रसन देख लीजे अपना, किस भारती है खिलाडी ने भारत के लिए पहला ओलम्पिक सरोनपदक जीता है, तो ये भी काप इम्पोर्टर प्रसन तो ये जीता है, दोस्तो जेरे में लारिन लोंगा नहीं जीता है, ठीक है, जैसा है कि मैंने अभी बुक पर बताया था, ये किस खेल से समंदिता है, वेट लिप्टिंग से समंदिता है, ठीक है, ये आपको ध्यान डखना है, और इन्होंने भारत के लिए पहला ओलम्पिक सरोनपदक जीता है, इसके अंदर, ये आपको ज़रू ध सिल्वर पदक जीते हैं, और एक ब्रोंज मेडल ये, कास से पदक जीता है, यहने कि तीन तो यहाँ पे गौल्ड मेडल ये जीते हैं, सरोन पदक, नो रज़त पदक जीते हैं, और एक कास से पदक जीता है, अगला परसंद देख लिजी अपना, यूवा ओलम्पिक खेल 2018 क पदक थालिका में भारत को कौन सा इस्तान प्राप्त हुआ है तो ये भी important प्रिशन है तो इस यहाँ पर जैसे कि आप देख सकतो इसमें भारत को मिला है 70 वार रहें किसमें इंडिया को मिला है देखें यहाँ पर आप देख सकतो यह जो number इंगा यहाँ से start हो रही है मैंने 10 वाले 10 तक उपर बताया थे उसके बाद मैं देख सकतो इंडिया रहा है यहाँ से 70 नमबर पर इंडिया है ठीक है चलिए अगला प्रसंद देख लेते हैं अपना किस भारती है खिलाडी ने जूडो परतिस परदा में भारत के लिए पहला ओलंपिक पदक प्राप्त किया यह भी important है जूडो परतिस परदा में भारत के लिए पहला ओलंपिक जीतने वाला खिलाडी कोन है इने में से ये कौसन है आपका तो आप कांशोगा ये है तबावी देवी देखे जो तबावी देवी है इन्होंने जूडो परतिसप्रता में भारत के लिए पहला ओलंपिक पदक जीता था ये आपको ध्यान में रखना है और इनका समंद पूछे जाए तो ये कौन से खेल से हैं जूडो परतिसप्रता से जूडो जो खेल है उसी से समंदित है तबावी देवी अगला परसंद देख लिजी ये युवा ओलंपिक खेलों में स्वरन पदक जीतने वाली पहली भारतिया महिला कोन बन गई है तो आप कांशोगा ये जो सबसे पहला जो युवा ओलंपिक खेलों में स्वरन पदक जी प्राप्त किये हैं तो आपका राइटांसों का सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं भारत ने इसमें शूटिंग के अंदर जीते हैं ठीक है चलिए ये सब भी खेलों पर एक नजर डाल लिते हैं थोड़ा सा यहां पे तो जिसा है कि आप देख रहे हो सबसे ज़्यादा जो के अंदर जीते हैं ठीक है ये आपको ध्यान रखना है और इसमें सिल्वर कितने जीते हैं दो और कांस्य पदक इसमें बिल्खुल भी नहीं जीता है उसके बाद में दूसरा है रैसलिंग है सोरी वेट लिप्टिंग है तो वेट लिप्टिंग में अगर बात करता हूं तो केवल एक पदक जीता गया है और कौन सा जीता गया है गोल्ड मेडल जीता गया है ये भी आपको ध्यान रखना है ठीक है ये जरूर ध्यान रख लिजेगा कौन से खेल के अंदर कौन सा पदक जीता गया है जिसे कि रिवेट लिप्टिंग में गोल्ड मेडल जीता गया है उस ब्रॉंज मेडल जीता है यानिकी एक कास्य पदक जीता था इस ओलंबिक खेलों में और वो कौन से खेल में जीता था वो जीता था जो एथलिटिक्स का खेल के वल ये दहान रखना ठीक है उसके बाद में तिरंदा जे कि मैं बात करता हूँ तो एक पदक जीता है बैडमिंट अगला प्रशन देख लेते है अपना भारती एक खेल मनु भाकर ने युवा ओलंपिक खेलों के किस प्रतिस प्रदा में गोल्ड मेडल प्राप्त किया है तो आप कान्शोगा ये जीता है दोस्तों सूटिंग के अंदर जो मनु भाकर है इनका संबंद किस केल से सूटिंग से संबन दीता है और इन्होंने ये जो है गोल्ड मेडल प्राप्त किया है सूटिंग के अंदर ये आपको ध्यान में रखना है चलिए अगला प्रसंद देख लेते हैं अपना निमलिक्त में से किस भारती खिलाडी ने युवा ओलंपिक खेल 2018 में गोल्ड मेडल हसिल किया है तो आपका अंशोगा ये किया है उप्यूक्त सभी देखिए जेरेमी लारिन नूंगा ने भी इसमें गोल्ड मेडल जीता था और उसके बाद में मनुम आकर ने इसमें गोल्ड मेडल जीता है सोरब चोदरी ने इसमें याद रख सकते हो तो चलिए पहला जो gold medal जिता है वो जिता है Jeremy Larinunga ने और ये जिता है दोस्तो weight lifting के अंदर जिता है ये ज़रूर आप ध्यान रख लिएगा किस खेल से समधिता है weight lifting में जिता है और जो 62 kg की जो भारवाली जो boy परतिस परदा थी उसके अंदर इनों ने ये gold medal जिता है दूसरा जो gold जिता है मनु भाकर ने जिता है और ये जिता था shooting के अंदर जो 10 meter की जो girls के लिए air परतिस परदा थी pistol air परतिस परदा उसके अंदर इनों ने ये मनु भाकर ने जिता है ठीक है shooting के अंदर तो तीनों गोल्ड थे अमारे इंडियान जो जीते हैं, तीनों के नाम आप ध्यान रख लिजिए अगा, ठीक है, चलिए अगला प्रसंद देख लेते हैं, युवा ओलम्पिक खेल 2018 में निमन में से किस भारतियां ने कास्य पदक हासिल किया है, तो आप कान्षोगा प्रिविंट चित्रवैल ने, बहारत ने इन बठाया, उपर एक ही कास्य पदक जीता है और वो किस ने जीता है, चलिए अगला प्रसंद देख लते हैं, युवा ओलम्पिक खेल 2018 में, किस भारती खिलाडी ने सूटिंग प्रतिस प्रदा में रजत पदक हासिल किया है तो आप काकाणशोगा ये जीटा है दिखिए यहाँ पर उप्योगत सब भीकी में बात करूँ यहाँ पर तुसार माननेन जीता है मैघुली गोस ने जीता है मनुबाकर ने जीता है दीकि रजत पदक की बाद की बाद की है मैंने बताया था टोटल नो रजत पदक जीते हैं तो इन तीनों को नाम तो इसमें सामील है उसके अलाव जो बाकी के बज़े होए मैं एक बार यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूँ आपको देख लीजिएगा तुसार माने इसमें सामील है शुटिंग से रिल्टेड़ तुसार माने उसके बाद में तबावी देवी है यह जूडो से संबन दिता है इन्होंने इस सारी जो लिष्ट आप देख रहे है तो यह देखिए यहाँ पे वीडियो को आप इस टॉप करके इसको इस लिष्ट को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा यहाँ पे वीडियो रोक के और इनको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं ठीक है उसके बाद में एक बाग यह हो गए हमारे और जो बचे होए है यहाँ पे देख लीजिए देखिए यहाँ पे अगर वैसे मैंने बताया था कि नो सिल्वर पदक जीते हैं लेकिन आप अगर इनको काउंट करोगे तो यह नो से जादा हो रहे हैं इसका मतलब में आपको अताओ तो यह ज़्यादा देखिए इसलिए हो रहे हैं कि जो सयुक्त में जीता गया है उनका भी नाम यहाँ पे दो बार जीसे कि कोई मिसरित जोडी ने जीता है तो यहाँ पे जीसे कि तबाभी देवी है इसने और जो लक्से ने इनोंने जो है ज तो यह जो है नाम इनके समंधित आप जरूर धान रख लीजेगा ठीक है यह लिस्ट आप देख लीजेगा वीडियो को आराम से रोपके और इनका समंध है यह जरूर देख लीजेगा ठीक है चलिए यहाँ पे कुछ और इंपोर्टेंट पॉइंट में आपको बता देता ह जो कर जो पिछला जो हुआ था यहाँ पे यूँआ ओलम्पिक खेल वह था था 2014 के अंदर और इसके अंदर भारत ने केवल दो पदक ही जीते थे ठीक है एक तो इसमें जीता था इहाँ पे ब्रोंज मेटल एक कर लीजेगा तो एक सिलबर प्लस एक ब्रोंज यहाँ पे वाहिए पर आगामी भी आप दयान रख लीजीगा ठीक है तो यह थे फ्रेंट्स जितने भी कॉसन बन सकते थे मैंने आपको यहाँ पर शेयर कर दिया है और उमीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी किसी भी कॉसन से रेलेटेट कुछ टाउट है तो comment box में जरूर लिखेगा वीडियो पसंद आए तो इसे सेर जरूर कर दीजेगा जो भी आप फेस्बूक ट्वेट जो भी आपका वाटसप ग्रूप है ठीक है तो आप इसे सेर कीजेगा ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों साथ सो आज की स्लेशन में तना है थेंक्यो समच पर वचिंग आस धन्यवाद